विश्र मीडिया पर जैन समाज के सबसे ही लोग प्रिये जैनल न्यूस चैनल चैनल महाल अश्मी के ओर से आप सभी को साधर जैनल करते हैं इस वस्त बता रहे हैं आपको अपनी विरास करती बार आज हमाने साथ क्या क्या हो रहा है कुछ एक मजाब साभी कई पर हो जाता है जैसा ही देखने हैं आप कलेक्टेर सी होर के दौार पर कलेक्टेट के दरवाजे पर क्या बात है हमारे तीरतं के बत्गो जैसे शोपीस के रुप में सजा दिये गया है क्या हमारी बंदनी ये पूजनी ये प्रतिमाए हाँ घंडित है एक इतिहास है इनका भी हजारों मुज़ियूम में होना चाहिए बाकाइदा विवरण के साथ वहां इस्तर दिखाना जहांसे रोग इस्तर जाते हो क्या यह सही है पिलकुल नहीं है किर्पया इसको अठाके वही उचित जगह दे नेशनल म्यूजियूम में या स्टेट म्यूजियूम के अंदर बाकाइदा इसका अतिहास अतित लिखे तो वह लगता है कि उचित जगह उचित सम्मान के साथ अपने इन प्रतिमाव को रखा है वरना यह निरादर किया जा रहा कि जाता है तो लगता है कही ना कही है गलत है तो अग्यानता मीं जानने एक रण नहीं है यह बात को ध्हान रखना होगा और वहां के समन्दित अधिकारियों को वहां के समाज को इस बारे में तूरंत तक कारवाई कर नीचे देख रहे हैं और वीर नराय टेंपर बैंगलोड से लगबाद 230 किलो मिट चालेश नूट पड़ेगा और चिक मंगलोड से 30 किलो मिट पड़ता है बगवान विश्णु पर समर्क मंदिर का जाता है और होई सब्सक्राइब कालकर समय का है कि कहां किया है कैसी शल्क पारी थी उस खाल के अंदर जब इस विश्णु मंदिर को बनाया गया लेकि जब बनाते बनाते देखते जा रहे थे इनके बाहर की दिवार वो देखते जा थे किती शल्क पारी है तो बात में नजर अटक गई खटक गई और यह प्रतिमा दिख गई ध्यान मुद्रा के अंदर एक तीर्थंकर की प्रतिमा येक्ष्ष्णी के साथ अब उसे कह दिये हैं वो देवी देव तबना लेते हैं यही तकलिव होती है कि हमें अपनी जो प्रतिमा हैं उनमें पाकायता लिखना चाहिए वो आप देख रहेंगे दोनों तो व्यक्ष्ष्णी है और बीच में तीर्थंकर्थ्यान मुद्रा में जैसा कहा जाता है उस काल में इसी तरह को रूप को कई मंदिरों में सेकड़ों मंदिरों में इस रूप को परदर्शित किया गया है तो क्या नहीं हम नहीं कहते कि विश्णु मंदिर कभी जैन मंदिर रहा होगा पर हम तो ये कहेंगे, इस विश्णु मंदिर में अगर जैन परतिमा है, तो कोई ना कोई सम्मन्द जरूर रहा होगा, इस बात से इंकार इतियास को नहीं करना चाहिए, जिसके बारे में इतियास आज चुप रहता है, ये परतिमा यहाँ पर, अगर इसके बारे में खंगाल हमें दावा तो नहीं करते हैं, पर इतना जरूर कहते हैं, कि विश्णु मंदर के अंदर तीर तेगर परती में कहोना, जरूर ना कुछ ना कुछ इस बात को संकेत करता है, कि आ दोनों उसमें एक साथ परमप्रह चलती थी, दोनों बंदनिये पूझनिये एक साथ मान जाते हैं, कि इसका जवाब नहीं मिलता है, इतिहास के पर में वो किस तर लिखा गया है, इसके बारे में एक रिसर्च कोज होनी तो चाहिए, अब ले चलते हैं आपको गुजराद, एहमदाबाद, वाज़ा सो किलो मिट दूर साभार काठा जीले के साबली काउं में ये द्रश् रही है, कुछ प्राचीन देखनी है, लगबख छे सास्तो साल पुराना कम से कम है मंदिर, आज जीन शीन आवस्ता में, इतना एतिहासिक लगता है, कि देखते दूर से गजब देखता है, पर जब बाहर अंदर पहुंचते हैं, पास पहुंचते हैं, तो खंडर जैसा नज नमर भी करें, प्रमान इसके साफ देखते हैं, उसमें ऐसी बात नहीं है, पर जैन प्रतीमा ये जैन तीर्थंकर प्रतीमा हो कही है, विशाल मंदिर आज यहां पर कपड़े सुखाने के और लोगों के रहने का इस्तमाल होता है, आज ऐसी विरासत अनमोल, इतनी विशाल जिसको समालना चाहिए, चंद पैसे लगकर ये बन जाएगा, ऐसा भवे मंदिर आपको देखने हैं, हाँ आसवास आज यहां पर कोई जैन नहीं रहता है, अन्य लोग आके इसको अपने ठैले का इस्तार बना लिया है, कबजा दीरे दीरे शुरू हो चुका है, इस विशा आपको छोड़ किए, खंड़ चोड़ किए, तो आप पहचान पाएंगे कि सेंकलो वर्ष पराचीना साथ हमारी कैसे हो रही है, सवाला चोड़ते हैं आपको इन तीम ना सोतों पर, एक कलेक्टर के पास शोपीस बना दी गही है, दूसरा उस विश्णु मंदिर में तीर सं पर, सुईगा मत, जागिर हो आप, साथ, जैजनिन के साथ. झाला बहां जागिर भी यहां साथ.